Hello and welcome to my E-Lesson. आज के इस वीडियो में मैं आपको Overtime कैलकुलेट करना सिखाऊंगा। ये देखिए, मैंने एक एग्जांपल ले रखा है कि भाई हमारे वर्क आवर्स जो हैं वो नौ घंटे हैं, वो मैंने ऐसे लिखे हैं यहाँ पर। और यहाँ पे मैंने तारीख लिखी है, यहाँ पे दिन, तारीख, पता नहीं क्यों बोलते बोलते वो तारीख पे तारीख ध्यान आ जाता है। <laughs> और ये दिन है मंडे से लेके सैटरडे तक, सबसे अच्छा दिन हफ्ते का सैटरडे, रात को आठ बजते हैं, बेहतर हो जाती दुनिया। <laughs> और यहाँ पे है इन टाइम, और इन टाइम है दस बजे का, शिफ्ट टाइमिंग आप समझ लीजिए दस से सात के हैं। और ये किसी एक व्यक्ति का डेटा है, इन टाइम दस बजे का है, और ये कितने कितने बजे यहाँ पर आए हैं वो यहाँ पे लिखा है। और आउट टाइम है ये वाला सात बजे, सात चालीस, सात तीस, इतने इतने बजे ये गए। इस सेल में देखिए अब कैलकुलेशन हो रही है कि टोटल आवर्स कितने हैं, टोटल आवर्स कितने हैं वो यहाँ पर आ रही है कैलकुलेशन। ये भी मैं आपको सिखाऊंगा कैसे करना है। और यहाँ पे हमने Overtime कैलकुलेट करा है कि कितना Overtime है, यानी कि थर्टी मिनट्स हुआ यहाँ पे, फोर्टी मिनट्स हुआ यहाँ पे, एक घंटा हुआ यहाँ, एक घंटा दस मिनट और यहाँ एक घंटा। और ये हुआ कैसे अब मैं आपको बताता हूँ। आइए चलते हैं शीट नंबर टू पे। चलने की बात आई है तो इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन लिखा है वहां पे सैलरी कैसे कैलकुलेट करते हैं, अटेंडेंस कैसे बनाते हैं, वो वीडियो का भी डिस्क्रिप्शन है, लिंक है, उसको भी आप देख सकते हैं, काफी काम में आएगा आपको। और साथ में आपको कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट्स में लिख दीजिएगा, तो मैं उनका जवाब भी दे दूंगा। और अगर साइट वीडियो देख ही रहे हैं तो सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक कर दीजिएगा, मुझे अच्छा लगेगा कि आप अगर मेरे को सब्सक्राइब करेंगे तो। सो हो गया बहुत सारा ज्ञान, <laughs> आइए काम पे आते हैं। सो यहाँ पे आ गई तारीख पे तारीख, यहाँ पे आ गए हमारे दिन, in time, out time, best time. Out time जो होता है वो एट पी एम होता है। आप क्यों एट पी एम होता है आप भी समझ जाइए, एट पी एम के नाम की चीज़ की एक चीज़ आती है। <laughs> ऑलराइट, सो मैंने ये इन टाइम आउट टाइम डाल दिया यहाँ पे। अब टोटल आवर्स कैलकुलेट कर रहा हूँ तो मैं कैसे करूंगा, इज इक्वल टू दबाऊंगा और आउट टाइम से इन टाइम माइनस करूंगा। ये कभी भी एक फंडा रखिएगा कि आपने आउट टाइम से इन टाइम माइनस करना है। सो, मैंने आउट टाइम सेलेक्ट करा, माइनस दबाया और इन टाइम सेलेक्ट करा, तो यहाँ पे आ गया नाइन ए एम। अब ये चीज़ यहाँ पे गलत है, अब हमें नाइन आवर्स चाहिए, तो उसके लिए मैं यहाँ पे फॉर्मेट्स में जाऊंगा जो कि आवर्स और होम टैब है, यहाँ पे फॉर्मेट्स हैं, और यहाँ पे मैं टाइम के फॉर्मेट पे चला जाऊंगा। ठीक है, तो ये इसको टाइम फॉर्मेट में कवर कर देगा और ये बताएगा कि ये नौ घंटे हैं। और ऐसे मैंने इसको कॉपी कर दिया तो ये देखिए ये पूरे के पूरी जगह मालूम पड़ गया कि किसने कितने आवर्स काम करा है। मैं इसको इसके जैसा Format दे देता हूं, ये देखिए। अब इसको सॉरी इसको मैं यहां से थोड़ा बड़ा सा Format दे देता हूं। होम टैब में सेल स्टाइल्स होते हैं, यहाँ से मैंने इसको Format दे दिया है, देखिए।
तो मालूम पड़ गया नौ घंटे टोटल से नाइन घंटे तीस मिनट टोटल थे, नौ चालीस टोटल था, दस घंटे दस दस घंटे दस मिनट टोटल था। तो काफ़ी मेहनती लोग हैं ये वाले। तो अब Overtime कैलकुलेट करते हैं कैसे? आप Overtime वाले सेल में क्लिक कीजिए, इज इक्वल टू दबाइए और जो आपके टोटल आवर्स हैं वहां पे क्लिक कर दीजिए, माइनस का सिंबल दबाइए और जहां पे हमने शिफ्ट आवर्स लिखे ना ऊपर, ये सेलेक्ट कर लीजिए। और मैं F4 दबा रहा हूं यहां पर, ताकि जब भी हम इस फॉर्मूले को कॉपी करेंगे तो ये तो कॉपी होता जाएगा लेकिन ये फिक्स रहेगा, यानी कि इससे ये माइनस होगा, इससे ये माइनस होगा, इससे ये माइनस होगा। ठीक है, एंटर दबा दिया, यहाँ पे आंसर आ गया। मैं इसको फॉन्ट थोड़ा बड़ा कर देता हूँ इसको। अब मैं इसको कर देता हूँ कॉपी, तो ये देखिए ये आ गया तीस मिनट Overtime, चालीस मिनट Overtime, एक घंटा Overtime, एक घंटा दस मिनट Overtime, एक घंटा Overtime. है ना आसान? तो इतने इजीली आप Overtime कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके साथ पैसों की कैलकुलेशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप सम डाल दीजिए, एक जादू का Formula सिखाता हूँ ऑटोमेटिक सम करने के लिए। जहां पे भी आपको सम डालना है वहां पे क्लिक कीजिए, ऑल्ट और इज इक्वल टू इकट्ठा दबा दीजिए, देखिए आपका सम यहां पर आ गया। तो मालूम पड़ गया एक हफ्ते के अंदर इस व्यक्ति ने चार घंटे बीस मिनट एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा काम करा है। चार सौ बीस ही हो रही है क्या? <laughs> देखिए लकीली ये नंबर आया है। ठीक है, तो चार घंटा बीस मिनट बंदे ने काम करा है, आप उसके हिसाब से उसको पेमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर आया है तो जरूर हमको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कुछ क्वेश्चन हो तो यहाँ पे आप अपना कमेंट्स में लिख दीजिएगा, मैं उस पर रिवर्ट कर दूंगा। सो, अगले वीडियो तक के लिए this is your guru now signing off for the day. Have a wonderful day ahead. Happy learning.